जहकास सेक्टर अनिल कपूर बॉलिवुड के ऐसे हीरो हैं जिनकी बढ़ती उम्र का कोई असर नहीं दिखता साथ साल की उम्र में भी उनमें यंग हस्टर्स जैसी एनर्जी है अनिल कपूर का फिल्मी करियर फिल्म हमारे तुम्हारे से एक छोटे के किरदार से हुई थी उनके हार्ड वर्क और बेहतरीन एक्टिंग की वज़े से उनका नाम भी टाउन में बड़े समान के साथ लिया जाता है लेकिन यंग हस्टर्स को आज भी अपनी एक तिंग के साथ साथ स्टाइल से भी चुनोती दिने वाले अनिल कपूर की लाइफ हमेशा से इतनी आसान नहीं थी क्या आप जानते हैं कि अनिल कपूर जब मुंबई आयते तो उनका परिवार गैरेज में रहा करता था नहीं जानते तो कोई बात नहीं चले ये आज हम बताते हैं अपने 40 साल के करियर में अनिल कपूर ने 100 से भी अधिक फिल्मे की हैं जिसमें तेजाब, मिस्टर इंडिया, विरासत, पुकार, इश्वर, स्लमट डॉग मिलियनेर जैसी सुपर हिट फिल्म में शामिल हैं लेकिन अनिल कपूर की लाइफ हमेशा से इतनी शांदार नहीं थी कड़ी में हनत और लंबा स्ट्रिगल करने के बाद उन्होंने दुनिया भर में नाम कमाया है यहां तक कि जब अनिल कपूर पहली बार मुंबई आय थे तो उनका परिवार एक गैरेज में रहने को मजबूर था जी हाँ, आज भले ही अनिल कपूर देश दुनिया में अपनी अलग पहचान बना ली है लेकिन जब उनका परिवार मुंबई आया था तो वो शो मैन राज कपूर के गैरेज में रहते थे इसके बाद उन्होंने मिडिल क्लास इलाके में एक कमरा किराय पर ले लिया था अनिल कपूर के पिता सुरेंदर कपूर के लगन के चलते उनके परिवार को एक अच्छी लाइफ मिल पाई सुरेंदर कपूर फिल्म डायरेक्टर थे इसलिए अनिल का उजहान शुरू से फिल्मों की तरफ रहा अनिल ने बत और ली डेक्टर अपनी पहली डेब्यू फिल्म 1980 में तेलगू सिनिमा में की थी